अंतर्राष्ट्रीय समाचार। इजरायली हमलों से तबाह गाजा रोटी रोटी को मोहताज, यूएन ने की निंदा। गाजा पर इजरायल द्वारा किया जा रहा हमला थमने का नाम नहीं ले रहा है। इसी कड़ी में इजरायल ने गाजा में खाद्य प्रणाली को पूरी तरह से तहस-नहस कर दिया है, जिसकी वजह से अब वहाँ लोग भूखे मरने की कगार पर आ चुके हैं। इजरायल के इस कदम की संयुक्त राष्ट्र संघ ने आलोचना की है। यूएन ने गाजा में जारी भूखमरी को रोकने का आग्रह किया है। न्यूज़ एजेंसी सिन्हुआ की रिपोर्ट के मुताबिक, गुरुवार को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के पचपनवें सत्र में विशेष दूत माइकल फाखरी ने कहा कि इजरायली बमबारी में गाजा के 15 फीसद अधिक मत्स्य पालन क्षेत्र तबाह हो चुके हैं। वहीं एक विशेषज्ञ ने कहा कि इजरायल ने गाजा में रहने वाले फिलिस्तीनियों के खिलाफ भूखमरी अभियान चलाया है। इस अभियान के अंतर्गत इजरायल लगातार गाजा के मत्स्य पालन क्षेत्र को निशाना बना रहा है। उन्होंने कहा कि 7 अक्टूबर 2023 से इजरायल ने सभी समुद्री मार्गों को बंद कर दिया है। रूस ने यूक्रेन के शहरों पर किया हमला, सात की मौत, पंद्रह घायल। रूस ने यूक्रेन के शहरों पर बुधवार को हमले किए, जिसमें सात लोगों की मौत हो गई और पंद्रह घायल हो गए। घायलों में कई बच्चे भी शामिल हैं। यूक्रेन के अधिकारियों ने गुरुवार को यह जानकारी दी। The Kyiv independent की रिपोर्ट के अनुसार अधिकारियों ने निप्रोपेट्रोस, डोनेट्स्क, खार्किव और खेरसोन क्षेत्रों में नागरिकों के हताहत होने की सूचना दी। सेना ने बताया कि यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोडिमिर जेलेंस्की और ग्रीक प्रधानमंत्री किरियाकोस मित्सोटाकिस की यात्रा के दौरान रूस ने ओडेसा शहर के बंदरगाह को मिसाइल से निशाना बनाया। हमलों में पाँच लोग मारे गए और कई अन्य घायल हो गए। यूक्रेन के दक्षिणी ऑपरेशनल कमांड के प्रवक्ता नतालिया हुमेन्युक ने कहा, यह हमला किसी भी तरह से किसी विशिष्ट यात्रा से जुड़ा नहीं है। चीन में विश्व का सबसे बड़ा high speed railway network Liu Changfang. चीनी रेलवे ग्रुप के बोर्ड अध्यक्ष लियू चंगफांग ने 6 मार्च को पेइचिंग में चीनी राष्ट्रीय जनप्रतिनिधि सभा के वार्षिक सम्मेलन में भाग लेते समय media के साथ हुए साक्षात्कार में कहा कि चीन ने विश्व में सबसे बड़ा हाई स्पीड रेलवे नेटवर्क और प्रगतिशील रेलवे नेटवर्क निर्मित किया है। वर्ष 2023 के अंत तक देश में संचालित रेलवे लाइन की कुल लंबाई एक लाख उनसठ हजार किलोमीटर है, जिसमें हाई स्पीड रेलवे लाइन की लंबाई पैंतालीस हजार किलोमीटर है। उन्होंने कहा कि अब चीनी रेलवे के बुनियादी ढांचे का स्तर विश्व में अग्रसर रहता है और अधिक ऊँचे स्तर वाले आधुनिकीकरण की ओर बढ़ने की शर्तें तैयार की गई हैं।
उन्होंने जानकारी दी कि वर्ष 2023 में चीनी रेलवे ग्रुप ने तीन सौ अड़सठ करोड़ यात्रियों और पीक दिनों में दो करोड़ से अधिक यात्रियों को सेवाएँ। मालवाहक जहाज पर हौथी मिसाइल हमले में तीन की मौत, अमेरिकी सेना। अमेरिकी अधिकारियों ने कहा कि बारबाडोस के झंडे वाले एक मालवाहक जहाज पर हौथी मिसाइल हमले में चालक दल के तीन सदस्यों की मौत हो गई और चार अन्य घायल हो गए। मध्य पूर्व में अमेरिकी अभियानों की देखरेख करने वाले यूएस सेंट्रल कमांड, सेंटकॉम, ने बुधवार को कहा कि यमन के ईरानी समर्थित हौथी विद्रोहियों ने अदन की खाड़ी को पार करते समय मालवाहक जहाज ट्रू कॉन्फिडेंस पर एंटीशिप बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया। इसमें कहा गया, हमले में जहाज के चालक दल के तीन सदस्यों की मौत हो गई और चार अन्य लोग घायल हो गए। इनमें से तीन की हालत गंभीर है और जहाज को भी काफी नुकसान पहुँचा है। शिन्हुआ समाचार एजेंसी ने यमनी सूत्रों के हवाले से बताया कि चालक दल में भारत, श्रीलंका, वियतनाम और नेपाल सहित विभिन्न देशों के 20 सदस्य शामिल थे। बीएनटी की खास पेशकश।